माइख्रो फाइनिंस में ब्रांच मिनिंजर का सेलैक्सिं कैसे होता है कया क्या प्रोस्यस रहती है कैसे पर्मोशन मिलता कि microfinance में branch manager का selection कैसे होता है हाला कि हमने इसमें पहले भी बात की थी part 1 में कि microfinance में branch manager का क्या क्या काम होता है और कैसे करना होता है जैसा कि आप screen वीडियो देख रहे है अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो इसको जरूर देखें इसकी लिंक हम वीडियो के discussion में देदेंगे जरूर इसको देखें और उसी भाग में हमने आपको बात करेंगे दूसरा भाग ले कहाएंगे जिसमें हम बात करेंगे कि microfinance में branch manager का selection कैसे होता है आज कि इस वीडियो में हम microfinance में branch manager का selection कैसे होता है अगर internally promotion होड़ा तो कैसे हो तो यह सारी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले है वीडियो को अंतक बने रहे हैं पूरा देखें स्किप ना करें कहीं आप से कुछ important छूड़ना जाए वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा सबसे पहले हम बात करते कि microfinance में branch manager का selection कैसे होता है इसको दो भाग में समझेंगे हैं दो भाग में कैसे एक internal promotion होता ब्रांच manager का दूसरा हम बाहर से लेते हैं तो पहले हम समझ लेते हैं कि बाहर से अगर कोई branch manager के लिए आ रहा है तो selection प्रक्रिया क्या है, किस तरीकेस होता है माल लीजे, आप ये आप किसी company में branch manager है चीक है, और आप चाहते हैं कि ये दूसरी company switch करना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं तो सबसे पहले क्या रहेगा, आपका interview round रहेगा पहला जो initial round, HR round ले सकता है कोई भी वहाँ का area head ले सकता है तो simple वही round जैसे आपने पहले भी दिया होगा कि आप क्या करते हैं, कितने time से job कर रहे हैं कितना experience है, कितना आपने portfolio बनाए, कितना customer बनाए आपके याँ OD कितनी रहती है, हमेशा OD आप कितनी reduction कर देते हर महीने किस तरीके का client base है, किस तरीके area, इस तरीके की सारी बाते हैं आप से वहाँ पर interview में हो जाती है अगर मालो है, चाल ले रहा है, या कोई area manager आपका interview ले रहा है तो अगर उसको यह सारी चीज़ समझ में आती है, जो आपने बताई है तो वो फिर आगे forward करेगा, यानि state head के पास ठीक है, state head वहाँ पर आपका interview लेगा और आपसे वही सारी सवाल कि आप भी सारा काम कैसे करते हैं मतलब यहाँ पर आपका intelligent है, वो देखा जाएगा कि भाई आपना अगर क्योई branch manage करते हैं तो किस तरीके से branch manage करते हैं, इस टाप की hiring कैसे करते हैं, OD को कैसे control कर सकते हैं, risk को कैसे control कर सकते हैं, collection कैसे करते हैं, sourcing के style क्या है तो यह सारी चीजें वहाँ पर बात और वो इस तरीके से आपका interview हो जाता है ठीक है, लेकिन वहीं अगर आपका सारे को सही हो जाता है, तो वहाँ पर आपका selection हो जाता है, और final आपका offer later अगर जाने हो तो एक तो इस तरीके से branch manage का selection हो जाता है ठीक है, दूसरी चीज, दूसरा होता है internal promotion ठीक है, internal promotion में क्या होता है, कि अगर आप माल लो कोई staff में job कर रहे हैं, और कापीर समय हो गया उसी company में आपको यह दो तीन साल हो गया है, और आप अच्छा perform करते हैं, अच्छा काम करते हैं, हर मेन अच्छे client लाते हैं, आपका ODB जीरो रहता है, आपका collection भी 100% हो जाता है तो इस तरीके से आपको internal promote कर दिया जाता है, as a branch manager, वहाँ पे जब promote किया जाता है, तो आपने इस staff में काम किया होता है, अब यहाँ पे आपको branch manager की position भाखे, branch manager का role निभाना होता है, यहाँ पे अब आप staff के जैसे नहीं सोच सकते, यहाँ पे staff में क्या होता है, हम अपने वारें में सोचते हैं अहने क्या है ना हागी पूरी टीम के दिएंगा कैसे करना है को चौन कम च्ररीक क कर épork दonके थियां रखना हो किस किस स्टाप का काम करने का स्टाइल क्या है जिससे आप किस में इंप्रूमेंट के जरूरुत है किस में और थोड़ा पुस्ट करने के जरूरुत है तो इस तरीके साब अपनी टीम को मैंज करते हैं ठीक है तो दो तरीके होते हैं ब्रांच मेनेजर में सेलेक्शन के जिस त में आप किसी दूसरी Microfinance में चाहके Branch Manager के लिए अपलाई कर सकता है अगर आपका Experience काप ही अच्छा है और आपके अंदर वो Skills है जो भी एक Branch Manager के अंदर होना चाहिए और इस इंट्रिवू को टाइम पर सामने वाला है यह जो भी Area Manager यह अचार यह इस टेट कोई भी ले रहा है और उनको लगता है कि हाँ आप में potential है और आप टीम को manage कर सकते हैं आप एरिया को manage कर सकते हैं तब भी आपका Branch Manager के लिए selection हो सकता है लेकिन Branch Manager की selection होने तक ही सीमत नहीं थे कि Branch Manager का role अपने हमें एक बहुत बड़ा role है कोई चोटा role नहीं है क्योंकि यहाँ पे आपको Business करने से related कोई भी issues आते हैं वो manage करने होते हैं RCO related बहुत सारी चीज़े हैं वो भी आपको manage करने होते हैं सो Branch Manager के level पर आपका जो सोचने का तरीका थोड़ा सा अलग होना चाहिए जैसे इस टाप का होता उससे बहुत अलग होना चाहिए अगर आप इस टाप से promotion हुए जैसे हमने पहले बात की रिए या पर दूसरी कंपीनी में आपको चोड़े माइक्रो फइनस में काम करते हैं वहां पर उतना ज्यादा आपको चैलिंज नहीं थे और बड़ी माइक्रोफनेंस कंपीने आप आ गए यहां पर चैलेंस हैं तो आपको अपने माइंड को वैसा प्रिपर कर औरुए आपको मालों में कि पॉजिशन कोई आसान पॉजिशन होती यहाँ पर काम करना होता है यहीं से आपको जादा है इंदर को लेकर ना बाखी लोगों को इंग्नोर सकरते हैं तो यह नहीं करना है आपको यह ब्रांच क्या आपको लीडर्सिप क्वालिटी आपके अंदर आना चाहिए जिससे आप आगे भी जा सके और आप लोग को कि देगी अजब आप बड़े ओदे पर जाते जाते हैं तो लोग आपको रिप्रेंस से जानते हैं कि वह बंदा वह लड़का वहां पर अच्छे से काम करता उसको अपनी कम बिलोना तो आप एक रिफेरेंस चल ला तो यहां पर बाइस ने सना आए इस चीज का भी थोड़ा द्यान रखे और साथी साथ अपने सारी चीजों को बहुत अच्छे तरीके से क्यारे वगएर आपको मेंटें कर जाने जिससे आपको आगे अच्छे ग्रोथ मेले और आच्छे से आप आपके लिगिविल्टी एरिया मेनेजर की बन जाती है और आप यहां पर एयरिया मेनेजर के लिए अपलाय कर सकते हैं यहां प्रोमोशन लिख नहीं तो बाहर भी आप इसको आज आ इंट्रेवू दे के आप आप इसको ले सकते हैं क्योंकि आपको पर्फूमेंस इसलिए इसलिए लिए newmas आपको आपको काम कने का तरीका है जो अपको काम करने का शुक्त से ब्हुत बाइड रखना जिस से किया कि आपको आगे चलकर अच्छी से लोड में डगता है उस्ते है को आज आए about the Trinity आपकी अपने पहले बार्ध को आज आगको आद हमें जिससे आपको समझगे कि a branch manager का में क्या होता और कैसे कोरिलेट करना है अगर वोल किरें तो branch manager का selection सेलेक्षन आपके performanceण आपके knowledge और काम करने के style सारा depend तर्थ ही पर घरता है तो हमें आच्छे से कम काम करें हैं और सीकिने पर ज्या अब झाने किसी के लोगों के साथ रहे के और किसी के बातों में आके कभी भी अपना करियर को खराब ने करें कई बार देखने में आता है अपने करियर को भूल के और कुछ चीजों फस जाते हैं तो यह ना करें अगर आपको long term ने job करनी है आप चाहते हैं कि आगे और काम करना तो इस तरीका जरूद द्याँ रखे और आगे आप किस टॉपिक पर microfinance में वीडियो चाहते हैं वो जरूर हमें comment करके बता है और आगे भी हम ऐसी आपसे microfinance के बारे में बात करते रहेंगे जह है